नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 17। कह रहा है ethanol reacts with sodium to form two products. अब इथेनॉल sodium से रिएक्ट करता था, याद है? ये इथेनॉल का टेस्ट है, जिसको नहीं पता है सुन लो ध्यान से। मैंने आपको इथेनॉल दिया लैब में, मैंने कहा जाओ टेस्ट करो, बताओ ये इथेनॉल है कि नहीं, तो आप मेरे से sodium मांग लेना, ठीक। हाँ, <laughs> मैं अगर आपको बोलूँगा भैया लो ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, बताओ ये इथेनॉल है कि नहीं, तो आप बोलना सर sodium देना थोड़ा सा। मैं आपको जैसे ही sodium दूँगा, ध्यान से सुन लो बच्चों, ठीक, ये एक फ्लास्क है और इस फ्लास्क में आपको मैंने एक ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया। अरे मान लो कि वो इथेनॉल है, मान लो भैया वो इथेनॉल है। इथेनॉल का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? C two H five O H, ethanol, ठीक, ये इथेनॉल है। फिर मैंने आपको एक sodium का छोटा सा टुकड़ा दिया, बहुत सावधानी से उसको पकड़ेंगे, ठीक, पकड़ने के लिए इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं लैब में। और ये इथेनॉल में आपने क्या किया, इथेनॉल में आपने क्या किया, sodium का टुकड़ा डाल दिया छोटा सा, ठीक, ये देखिए ये इथेनॉल है। और इसमें आपने क्या किया, इसमें आपने बच्चों एक sodium का पीस ऐसे डाल दिया। जैसे ही आप इसमें sodium का पीस डालोगे, sodium का फॉर्मूला क्या होता है, sodium एक मेटल है, यस सर एक्टिव मेटल है, बहुत तेज रिएक्ट करता है sodium, ये देखिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो पता है क्या होता है, मैं आपको बताता हूं, सुनिए ध्यान से। यहां निकलती hydrogen की गैस, कैसे निकलती है सर बता रहा हूं, रुक जाओ। यहां पे बच्चों एक ब्रिस्क एफेवेसेंस के साथ, ब्रिस्क एफेवेसेंस मींस बुदबुदाहट की आवाज के साथ, बुद, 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 ऐसा, ठीक। तो यहां hydrogen की गैस निकलेगी, ये देखिए मॉलिक्यूलर फॉर्म में, तो यहां hydrogen की गैस निकलती है। और hydrogen गैस का टेस्ट क्या होता है, इसके पास आप स्प्लिंटर लेके आओगे या जलता हुआ कैंडल लेके आओगे, ये कैंडल लेके आओगे ऐसे, और ये पॉप साउंड के साथ बर्न करती है। कौन से साउंड के साथ? पॉप साउंड। hydrogen गैस का टेस्ट तो आप लोग को पता ही होगा, hydrogen गैस ऐसा पॉप साउंड के साथ बर्न करती है, ठीक। ओके स्टूडेंट्स, चलिए अब मैं आपको रिएक्शन लिख के दिखाता हूं, ठीक। तो रिएक्शन कैसे लिखेंगे, इथेनॉल, ये देखिए C two H five O H, ये हो गया आपका इथेनॉल। ये रिएक्शन करेगा किसके साथ, sodium के साथ, ठीक है। अब आपका आंसर क्या आएगा, तो आंसर क्या आएगा मैं आपको बताता हूं। होता क्या है बच्चों, थोड़ा ध्यान दीजिए इसका आंसर करने के लिए, यहां पे आ जाओ। देखिए बच्चों, ये जो इथेनॉल होता है C two H five O H, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है पता है आपको? देखिए carbon carbon single bond, car single bond O H. अब सुनो, ये अल्कोहल ग्रुप यहां लगा हुआ है और यहां hydrogen होते हैं, ठीक। ये देखिए ये इसका स्ट्रक्चर होता है बच्चों, ओके। CARBON CARBON के बीच में सिंगल बॉन्ड, फाइव hydrogen है, वन टू थ्री फोर फाइव, और यहां OH लगा रहता है ये। अब ये जो OH होता है, OH के बीच में भी बच्चों बॉन्डिंग होती है, ये देखिए, ठीक। हर एक CARBON फोर बॉन्ड बनाता है, oxygen हमेशा टू बॉन्ड बनाता है, hydrogen हमेशा वन बॉन्ड बनाता है। सुन लो, CARBON होता है टेट्रावैलेंट, CARBON बनाता है four bond, yes sir check कर लो, इस CARBON ने फोर बॉन्ड बनाए, वन टू थ्री फोर, ठीक। इस CARBON ने भी फोर बॉन्ड बनाए। oxygen होता है डाइवैलेंट, यानी कि उसकी वैलेंसी टू होती है oxygen की, oxygen बनाता है दो बॉन्ड। तो ये जो OH लिखा रहता है आपकी बुक में एनसीईआरटी में, एक O, ये जो O है, एक बॉन्ड बनाता है hydrogen से और एक बनाता है CARBON से, तो उसको खोल दोगे तो O सिंगल बॉन्ड H आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये क्यों दिखा रहे हो, ये मैं इसलिए दिखा रहा हूं, ध्यान से चेक करो, ये वाला जो बॉन्ड होता है OH, ये थोड़ा सा स्लाइटली पोलर होता है, मतलब ये होता है भैया स्लाइटली पोलर। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है ये पोलर है, इसका ये मतलब है बच्चों ध्यान से चेक करो, oxygen की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा होती है। सुन लो, ये क्या है, कोवेलेंट बॉन्ड है।
एक कोवेलेंट बॉन्ड पे दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, हमेशा याद रखिएगा, ठीक। तो ये ऑक्सीजन जो होता है वो hydrogen से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव का कुछ खास मतलब नहीं है, सुन लो। इलेक्ट्रोनेगेटिव का मतलब है कि बॉन्ड पे जो इलेक्ट्रॉन है उसको अट्रैक्ट करके ज्यादा रखता है ये। हम्म। Oxygen is more electronegative than hydrogen, okay. Oxygen hydrogen से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो दोनों इलेक्ट्रॉन को ऐसा खींच के रखेगा अपने पास, जिसकी वजह से हम ये कहते हैं कि इस पे आ गया पार्शियल नेगेटिव। क्या आ गया इस पे? पार्शियल नेगेटिव। सुन लो, इलेक्ट्रॉन जिसकी तरफ खींच के, ये इलेक्ट्रॉन ले लेता है क्या? नहीं लेता नहीं है, खींच के रखता है, ठीक। और hydrogen पे आ जाएगा स्लाइटली पॉजिटिव, इससे इलेक्ट्रॉन दूर जा रहा है तो इस पे प्लस, और इसके पास आ रहा है तो इस पे माइनस, ठीक। तो इसलिए हम इस बॉन्ड को बोलते हैं स्लाइटली पोलर है। क्या है ये? स्लाइटली पोलर है, ठीक। अब होता क्या है, जैसे ही sodium आता है, ठीक, जैसे ही sodium बच्चों आता है, करता क्या है sodium? Sodium का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? sodium का एटॉमिक नंबर 11 होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2,8 होता है, इसका आउटर मोस्ट में 1 इलेक्ट्रॉन है। sodium बाबू क्या करता है? sodium कहता है हम एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देंगे, ये लो। sodium अपना एक इलेक्ट्रॉन निकाल देता है, निकालेगा ही क्योंकि उसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है, तो sodium करता है माइनस वन इलेक्ट्रॉन, ऐसा करने से sodium बनाएगा कैटायन Na plus, ये लो। जैसे ही sodium 1 इलेक्ट्रॉन बच्चों निकाल देता है, ठीक, तो sodium बन जाता है Na plus के फॉर्म में, और ये Na plus आता है, ये देखो, ये sodium पे देखिए पॉजिटिव हो गया, और ये आएगा ये वाले बॉन्ड पे अटैक करेगा और hydrogen को बोलेगा भैया तुम बाहर निकल जाओ यहां से, ठीक। तो hydrogen बेचारा क्या करता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में बॉन्ड को ब्रेक करता है और H plus के फॉर्म में बाहर निकल जाता है, ठीक। ऑपोजिट डायरेक्शन में बॉन्ड को ब्रेक करने का यह मतलब है कि बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन कहां चले जाएंगे? ऑक्सीजन के पास। मतलब समझो, बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन कहां चले जाएंगे? ऑक्सीजन के पास। मतलब ऑक्सीजन अपना इलेक्ट, भाई एक बॉन्ड पे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो एक ऑक्सीजन का एक hydrogen का, दोनों ने शेयरिंग करी थी। ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन तो ले ही लेगा, hydrogen का भी ले लेगा, और क्या बना देगा वो मैं आपको दिखाता हूं। यहां से देखिए, ये बना देगा आपको, ये देखिए ओ, ओ के ऊपर माइनस आ जाएगा। क्यों सर माइनस लगा रहे हो सर? इसलिए लगा रहा हूं सर, ऑक्सीजन अपना तो ले ही लेगा इलेक्ट्रॉन, उसकी वजह से कोई चार्ज नहीं आएगा। ये जो hydrogen का भी ले लेगा ना, इसकी वजह से इस पे क्या आ जाएगा? माइनस साइन। कोई जो इलेक्ट्रॉन गेन कर लेता है उसको हम क्या देते हैं? माइनस। तो ये बनाएगा माइनस, और H plus बेचारा अलग हो गया, H plus बेचारा अलग हो गया, ठीक, यहां से H plus अलग हो गया। अब sodium आयन आया था यहां, जैसे ही वो देखेगा O के ऊपर माइनस है, O के ऊपर माइनस है, तुरंत जाके sodium यहां चिपक जाएगा, जाके माइनस पे प्लस चिपक जाता है, ठीक। तो ध्यान से चेक करो, सबसे पहले थोड़ा sodium को भी थोड़ी देर के लिए दूर हटा दो। ये देखिए, ये वाला जो आयन बना है, ठीक है स्टूडेंट्स, इस आयन को अगर आप कंडेंस करके लिखोगे, कितने CARBON है, देखो यहां क्या है, सी एच थ्री है, ठीक, सी एच थ्री, या आप ऐसे देखो यहां CARBON कितने, वन टू, टू CARBON है तो सी टू, hydrogen कितने, वन टू थ्री फोर फाइव, तो एच फाइव और ओ के ऊपर माइनस है। भैया सुनो, इस आयन को क्या बोलते हैं, ये जो आयन है ना यही लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक, इसको बोलते हैं इथॉक्साइड। क्या बोलते हैं इसको? इथॉक्साइड, ठीक है। इथॉक्साइड कहां से आया है? एक CARBON दो CARBON, दो CARBON के लिए एथ और ओ के ऊपर माइनस होता है तो हम बोलते हैं ऑक्साइड। ये बन गया ethoxide, C two H five O minus हो गया इथॉक्साइड। और जैसे ही sodium आके चिपक जाएगा यहां पर, ठीक, ये देखिए sodium ने क्या किया, sodium आके यहाँ पे चिपक गया ऐसे, ये लीजिए। तो ये जो कंपाउंड आपका बनेगा इसका नाम पड़ेगा क्या, sodium ethoxide. ये एक सॉल्ट बनता है इस तरीके का, ठीक। यहाँ sodium लग गया, तो अब इस कंपाउंड का नाम क्या पड़ेगा, sodium, sodium ethoxide, sodium ethoxide. Okay students, ये बन गया आपका sodium ethoxide, जो कि बुक में इस तरीके से लिखा रहता है, C two H five O N A लिखा रहेगा, O N A minus plus का साइन आप दिखा भी सकते हो, नहीं भी दिखा सकते हो, नहीं दिखा रहे हो तब भी कोई बात नहीं, दिखा दिया तब भी कोई बात नहीं है, ठीक। ओके, ये देखिए माइनस और प्लस के बीच में जो स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यहाँ पर लगा हुआ है उसी की वजह से कंपाउंड बन जाता है। sodium आके चिपक जाएगा ओ माइनस में, मतलब चिपकने का मतलब भैया बॉन्डिंग कर लेगा, ठीक। अब सुनो, अब sodium ने जो इलेक्ट्रॉन ये निकाला था, इस इलेक्ट्रॉन को ये एच प्लस गेन कर लेगा, ठीक। तो ये देखिए ये H plus जो आयन निकलता है ये इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा। अब अगर hydrogen आयन को एक इलेक्ट्रॉन दे दोगे तो hydrogen का एटम बन जाएगा। यस सर, hydrogen के पास भाई एक ही इलेक्ट्रॉन तो होता है, और वो इलेक्ट्रॉन इसने किसको दे दिया था, oxygen को, तो इसका इलेक्ट्रॉन तो निकल गया, तो H के ऊपर क्या आ जाएगा, प्लस साइन। अब इसको कहीं से इलेक्ट्रॉन फिर से चाहिए स्टेबल होने के लिए, तो ये sodium से इलेक्ट्रॉन ले लेता है और बेचारा hydrogen का एटम बना देता है, और ये hydrogen का एटम है। ऐसा ही एक और hydrogen का कहीं से एटम आ जाएगा, क्योंकि बहुत सारे hydrogen के आयन निकल रहे होंगे, बहुत सारे sodium इलेक्ट्रॉन अपना दे रहे होंगे, ठीक। तो बहुत सारे hydrogen के आयन इलेक्ट्रॉन को ले रहे होंगे और hydrogen के एटम बहुत सारे बन रहे होंगे, दो एटम मिलकर hydrogen का मॉलिक्यूल बना देंगे। इसलिए कौन सी गैस निकलती है यहाँ साथ में, hydrogen गैस। ओके स्टूडेंट्स, अब ये पूरा मैकेनिज्म मैंने इसलिए बताया कि आप कंपाउंड का नाम भूल मत जाना, ये होता है इथॉक्साइड आयन, ठीक है स्टूडेंट्स। तो क्या बनेगा यहाँ से, बहुत आसान है, इस hydrogen को हटा के हम यहाँ क्या लगा देंगे, सी टू एच फाइव के ऊपर ओ माइनस आया होगा, एन ए प्लस, और साथ में निकलेगी hydrogen गैस। ये लीजिए स्टूडेंट्स, ठीक। ओके, इस कंपाउंड का नाम क्या है, sodium ethoxide, ethoxide, और ये hydrogen की गैस निकलेगी। अब इसको बैलेंस कैसे करोगे, तो यहाँ से देखो जरा, यहाँ से कितना hydrogen निकाला आपने, ओनली वन, लेकिन यहाँ कितने hydrogen है, टू। तो हम क्या करेंगे, इस hydrogen को टू करने के लिए यहाँ टू लगाएँगे। जैसे ही टू लगाओगे ये C two H five O तक ये डिस्टर्ब हो जाएगा, सी टू एच फाइव ओ दो हो गया, तो यहाँ पे सी टू एच फाइव दो को, को टू करने के लिए यहाँ टू लगा दिया, अब sodium टू हो गया तो यहाँ टू लगा देंगे। इस तरीके से रिएक्शन बच्चों बैलेंस हो जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, तो I think आपको मेरी बात समझ में आई होगी। तो क्या क्या कंपाउंड यहाँ पर बनेगा, अल्कोहल जब sodium के साथ रिएक्ट करेगा sodium ethoxide और साथ में निकलेगी hydrogen गैस। तो देखिए option A is the correct option, sodium ethoxide and hydrogen gas. Okay students, तो भूल मत जाइएगा इस चीज को बच्चों। ओके ओके, अब देखो यस, और एक बात मैं और बताना चाहता हूं, कुछ बच्चे कंफ्यूज होंगे, एथेनोएट क्या होता है ये पूछोगे ना आप, sodium ethanoate क्या होता है सर, तो sodium ethanoate होता है भैया ये देखो जरा, जब आपके पास एसिटिक एसिड होता है ना, C S three C O O H, ठीक है, तो ये जो एसिटिक एसिड होता है, इतना तो पता होगा C S three C O H H है ना? तो ये जब आयनाइज होता है तो आपको देता है C S three C O O minus और एच प्लस एच प्लस यहाँ से अलग हो जाता है। तो ये जो आयन है, इसी को हम बोलते हैं क्या? एथेनोएट, या इसका दूसरा नाम है एसीटेट एसीटेट। और जब यहाँ sodium लाके चिपका दोगे आप, ठीक, ये देखिए C S three C O O minus में जब Na प्लस चिपका दोगे तो नाम पड़ेगा क्या इसका? तो इसका नाम पड़ेगा sodium ethanoate बोल दो इसको, या आप बोल दो sodium एसीटेट। ध्यान रखेंगे, जब sodium ethanoate या sodium एसीटेट बोलेगा तो सी के बाद दो ऑक्सीजन होंगे हमेशा, और केवल एथॉक्साइड अगर होगा तो आप समझ ही रहे हो, मतलब ऑक्साइड होगा तो एक ही ऑक्सीजन होगा। मेरे ख्याल से आप समझ रहे होगे, नोट कर लीजिए।